जयपुर दिल्ली हाईवे था, उसका लोड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। वर्ल्ड से अच्छी से अच्छी तकनीकी गडकरी साहब लाए हैं और जितनी प्रशंसा की जाए हाईवे की, उससे ज़्यादा गडकरी जी की की जाए।
इस वक्त मैं हूं देश के सबसे लंबे एक्सप्रेस हाईवे पर, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे। अब दिल्ली से जयपुर सिर्फ आप तीन घंटे में पहुंच जाएंगे और दिल्ली से मुंबई की दूरी भी 50 प्रतिशत घट गई है, यानी कि 12 घंटे की हो गई है। प्रधानमंत्री मोदी ने सोना दौसा स्ट्रेच का उद्घाटन कर दिया है। आपको बता दें, ये भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेस हाईवे है। इसकी लंबाई है 1386 किलोमीटर। इसके बनने के बाद अब आपको बता दें, जो दिल्ली से मुंबई का सफर है वो सिर्फ 12 घंटे में हो जाएगा और दिल्ली से जयपुर का जो समय है वो तीन घंटे हो गया है। सड़क की लंबाई की बात करें तो 1424 किलोमीटर से कम होकर 1242 किलोमीटर अब रह जाएगी। ये एक्सप्रेसवे छह राज्य दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र से होकर गुजरेगा। कोटा, इंदौर, भोपाल, वडोदरा और सूरत जैसे मुख्य शहरों को ये जोड़ेगा। इस एक्सप्रेसवे पर तेरह बंदरगाह, आठ प्रमुख हवाई अड्डे और आठ बहुविध लॉजिस्टिक पार्कों को भी जोड़ा जाएगा। इस वक्त मेरे साथ किसान मोर्चा के जिला प्रभारी भूपेश सिंह राजावत हैं। जानते हैं सर से। सर ये बताइए, इस वक्त मैं खड़ा हूं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर, क्या कुछ खास है इस एक्सप्रेसवे?
वर्ल्ड से अच्छी से अच्छी तकनीकी गडकरी साहब लाए हैं और इसको उसी तकनीकी से बनवाया गया है।
जी। जी।
और जितनी प्रशंसा की जाए हाईवे की, उससे ज़्यादा गडकरी जी की की जाए।
अच्छा,
गडकरी जी ने जो भी हिंदुस्तान का बेस्ट से बेस्ट मटेरियल जो लगाना है वो लगाया।
कितनी सुविधा होगी राजस्थान के लोगों के लिए और बाहर के लोगों के लिए इसमें?
बहुत ही अधिक सुविधा होगी। दिल्ली जो जयपुर दिल्ली हाईवे था उसका लोड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और करीब इस जो वहाँ छः घंटे लगते थे उसमें ढाई तीन घंटे लगेंगे।
जी।
यह है, समय की बहुत बचत होगी।
अभी चुनाव है राजस्थान में सर, क्या लगता है कौन बनेगा मुख्यमंत्री?
इसके लिए तो कहना अभी मुश्किल है, जो भी ऊपर का नेतृत्व करेंगे वो लोग करेंगे।
कितने सफल मुख्यमंत्री के तौर पर देखते हैं अशोक गहलोत जी को आप? पिछले चार साल में क्या कुछ किया उन्होंने राजस्थान के लिए?
राजस्थान के लिए तो ज़्यादा कुछ क्या है, सरकार तो जैसे चल रही है वैसे ही चल रही है, खींचातानी में ही चल रही है सरकार तो। मंत्रियों को आपस में संभालने में ही लगे हुए एमएलए जे मंत्री।
आपसी कलह कलह की क्या वजह लगती है आपको? कांग्रेस जो है वो एकजुट होकर काम क्यों नहीं कर पा रही?
ऊपर का नेतृत्व सही नहीं है, सेंटर का जो नेतृत्व सही नहीं मिल पा रहा, और भाई भतीजेवाद ये ज़्यादा ख़राब कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, आपको क्या लगता है कि अब पुराने लोगों को विश्राम करना चाहिए, नए लोगों को मौका मिलना चाहिए राजनीति में?
बिल्कुल मिलना चाहिए राजनीति में, बिल्कुल मानते हैं।
मानते हैं आप ऐसा?
एक हर चीज़ की सीमा होती है, पुरानी मशीन हो जाती है उसमें भी रिपेयर की ज़रूरत पड़ती है, तो नया तो नया ही है,
तो अशोक जी को अब आराम करना चाहिए, सचिन जी को आना चाहिए आगे?
बिल्कुल करना चाहिए। बिल्कुल सचिन जी या और कोई जो भी है जो दीर्घ नेतृत्व जो चाहता है।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।